अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे मटर कीमा। मटर कीमा बनाने के लिए जो चीज़ें हमें चाहिए, कीमा आधा किलो, मटर एक प्याली, प्याज दरमियानी तीन ली है, इनको स्लाइस कर लिया है, तीन सब्ज़ मिर्चें ली हैं, दो टमाटर, कुटा हुआ लहसुन वन टीस्पून, अदरक वन टीस्पून, अगर पिसा हुआ लें तो वन टेबल स्पून अदरक, वन टेबल स्पून लहसुन लें। पिसा गरम मसाला वन टीस्पून, मिर्च भर के लेना है वन टीस्पून, नमक वन टीस्पून, अजवाइन क्वार्टर टीस्पून, कलौंजी क्वार्टर टीस्पून, हल्दी क्वार्टर टीस्पून, मिक्स मसाला वन टीस्पून। पतीले में थोड़ा सा ऑयल लेंगे, इसमें आधा लहसुन अदरक डाल देंगे। लहसुन अदरक को डाल के हल्का सा भून लें। इसमें कीमा डाल देंगे, इसको भून लेंगे। कीमे को वाइट होने तक भूनेंगे। इसको हल्की आग पर भूनेंगे। कीमे ने पानी छोड़ दिया है। अभी हम मीडियम फ्लेम करके इसको भून लेंगे। पानी ख़त्म हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। पतीले में आधा कप ऑयल लेंगे। इसमें प्याज डाल के भून लेंगे। प्याज को इतना भून लेंगे कि ये सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। इसको भून लेंगे।
इसमें टमाटर और सब्ज़ मिर्च डाल देंगे। इसको भून लेंगे। अभी इसको मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। टमाटर इतनी देर तक भूनेंगे कि टमाटर प्याज में घुल जाएँ। इसमें सारे मसाले डाल देंगे, गरम मसाला नहीं डालेंगे। इनको अच्छी तरह भून लेंगे। इसमें मटर डाल देंगे। मटरों को इतनी देर तक भूनेंगे कि मटरों में बल पड़ जाए। देखिए इनमें हल्के हल्के बल पड़ गए। अब इसमें कीमा डाल देंगे। कीमे को डालकर हल्का सा भून लेंगे। इसमें गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला पहले नहीं डालना, इसी स्टेज पे डालना है। इसको मिक्स करेंगे, हल्का सा भून लेंगे। इसमें एक कप पानी डाल देंगे।
इसको हल्की आग पर पकने के लिए छोड़ देंगे, बिल्कुल दम वाली आग पे। बीच में एक दफ़ा चम्मच चला देंगे। पंद्रह मिनट दम पर पकाया है। अब इसको थोड़ा सा भून लेंगे। निकाल लेंगे। मटर कीमा तैयार है।